इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा असलाम अलेकुम रहमतुल्ह बरकातु इतिहाद न्यूज में आप सभी का खैर मगदम है बुर्दू फिर बन गई इनकलाबी जवार फैज हबीब की नजमा से क्या हुकूमत डरने लगी भले ही वर्दू को खत्म करने के साज़िश अपनों ने और गैरों ने बारहा की वोपर उर्दू जबान ही इसी है जो मिटते नहीं मिटती जब कभी जालीम का जोर बढ़ने लगता है मजलूम की सिस्की आस्मान को चूने लगती है तड़ती लाशे धुआ आग कुछ पैगाम देना चाहते हैं तो वुर्दू के ही अलफाज अपना किरदार निभाने लगते हैं लिखने वाले शायर तो दुनिया से चले गए पर जो अलफाज पीछे छोड़ गए वो वक्त जालीम हुक्मरानों से आज भी लड़ रहे हैं पर आतराज जताने वालों ने इसे भी कटगरे में खड़ा करने से नहीं छोड़ा वैसे जंग आजादी में इनकलाब जिंदावाद का नारा भी इसी उर्दू की देन थी सारे ज जाओर में उर्दू ने इनकलाबित तहरीकों की रेवरी की है फिरका परसोचों फिक्र लोग हमेशा से ही इसके मुखालिफत में थे जो आज भी वो कैसे पीछे रह सकते हैं लहाजा उर्दू नजम जिसे फैज ऐमत फैज हबीब जालिब ने लिख की है इसे पढ़ने पर मुखद में दायर किये और इस पर एंक्वाइरी बिठाई गई है सोला लोगों की इंक्वाइरी इस पर बिठाई गई है इसे हिंदू विरोधी साबित करने की भी कोशिश की जा रही है फैज अहमत फैज की नजम हम देखेंगे जिसे वक्त के ताना शाह जियावल हक्के ख हम नहीं मानते नजम को तलबाओ तालिबात पढ़कर एतजाज में जान भर रहे है यकीनल और्दू जबान ही ऐसी है जो मुर्दों में भी जान भर देती लिहाजा यह नारसी और सिये यह के खलाब जो मुलक बर में एतजाज हो रहा है जबके इन इनकलाबी नजमों को फैस की हम देखेंगे कुछ लबजों ने मुखालिफत के खेमें में खल बर्री मचा दी है और शायद इसी लिए देश विरोधी और हिंदो विरोधी कहा जा रहा है फैस कहते हैं यूहीं वुलस्ती रही है हमेशा जल्म से खलक ना उनकी रस्म नहीं ना पनी रीत नहीं तेवर खालिस इनकलाबी था ना हुक्म मानते थे ना जुकते थे हबीब जालिब तुको तो हुक्मरानों ने कई बार जन्जिरों में जखरने की कोशिश की लेकिन उनके कलम कभी ना जखड़ पाए वो चलती रही मजबूरों और मजबूरों के लिए सता के खलाब बिना भारत के बटवारे को हभीब जालिब नहीं मानते थे लेकिन घरवालों की महबत में इन्हें पाकिस्तान जना पड़ा हभीब तरक्की पसंद कवी थे इनके सीधी सपहट बाते जुल्म करने वालों के मुपर तमाचा थी शायद यहीं वज़े रही कि अदब की दुनिया मे हभीब जालिब जैसा मशूर कोई ना हो सका करन इन्हें जनकवी का तमगा अवाम से मिला किसी अवार्ड से कम नहीं था भारत में मौझूदा शेरित कानून को लेकर जो एतजाज खासकर तलबाओं की जानिब से च्छड़ गया है इसे पढ़ा जा रहा है इन्होंने लिख है दीप जिसका महलात ही में जले चंद लोगों की खुश्यों को लेकर चले वो जो साय में हर मसलहत के पले ऐसे दस्तूर को सुबह नूर को मैं नहीं मानता मैं नहीं जानता मैं भी खाइप नहीं तक्तेदार से मैं भी मनसूर हूं कहे दो अगयार से क्यों डराते हो कहो ऐसे दस्तूर को मैं नहीं मानता कुछ अशार रहती दोरे की भी पड़े गए हैं ऐसा नहीं कि मुदी सरकारी ही है और इसी के खलाब यह सब पड़ा जा रहा है इससे पहले भी इंदिरा गांधी के वक्त इनकी हुकुमत के खलाब भी पड़ा गया था फिरका परस सोच फिक्र अपना तंग नजिया रखते हैं जिनने हमेशा पाकिस्तान या हिंदु मुस्लीम की तरफ जान बुच कर लाया जाता है ऐसा मशूर लेकर कभी प्रदर्चन ने कहा आगे उन्होंने कहा कि 1989 में फैज ने लिखा और 1984 में उनका इंतकाल हुआ और जिस ताना शाह के ख फिर भारत में मुदी हुकूमत के खलाब पड़ा गया हुकूमते अलफाजों की ताकतों से डरती हैं बरसों पहले इसी खत्म करने की बहुत कुशिक की गई पर अलफाज मरते नहीं है जालिम हुकूमतों के सामने हक बात कहने के लिए आखड़े होते हैं जैसे एक बार फि तेरे सीने में सही हो कहीं भी पर आग लगनी चाहिए बाश दुमिल नागार जुन का जिक्र करते हुए उन्हें न कहा कि शायर हुकूमतों का इम्तिहान लेते हैं और हुकूमते शायरों के खलाब खड़े होते हैं और यह तनाजब पुराना है लहाजा जालिम लबजों से डर जाते हैं दूसरी तरफ हुकूमत की जानिब से यह का जा रहा है कि मोदी अमिक्चा को जिस तरह जालिम कहा जा रहा है यह सहीं नहीं है लोक तंत्रा भी भी जिन्दा होने की बात इनकी तरफ से कही जा रही है अवाम को घजलों के जरिये शेरों के जरिये बेका या जा रहा है ऐसा भी इनका कहना उर्दू शेरो शायरी के जरीए एक बार फिर दिसंबर के टिटूरती सर्दी में भी सियासी माहूल गर्म होता दिख रहा है। फैस अहमत फैस और हबीब जालिब की नजबों ने एतजाज को इनकलाबी रुख देने का काम किया है। उस पर इनकोईर बिठान के बाद चल रही है। उनका ये लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन के जिसका वादा है। वो लोह एजल में लिखा है। जब जुमों सितम के कोह गरा रुई की तरह उड़ जाएंगे। हम महकमों के पाउं तले जब धर्ती धर्ड़ धर्केगी। जब एहल हाकिम के सर के उपर बिजली कड़ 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 केगी। जब अर्ज खुदा के काबे से सब्बुत उठाए जाएंगे। हम एहल सफा मर्दूद हरम मसनद पर बिठाए जाएंगे। सब ताज उचा ले जाएंगे। बस नाम रहेगा अल्ला का। यही वो नजम है जिस पर इन फिरकापरस्तों को इन मौझुदा हुकूमत को एतराज है। देखना यही है कि क्या वाकई इस पर सक्ती से करवाई होती है। इतिहाद न्यूज देखने के लिए शुक्रिया अल्ला हाफीज।